तो फ्रेंड्स, चलिए बनाते हैं एकदम डिलीशियस ब्रेकफास्ट और इसके साथ हम बनाएँगे एक स्पाइसी रेड चटनी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले चटनी बनाते हैं। तो एक पैन में हम लेंगे दो बड़े चम्मच जितना तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा, इसमें जाएगा थोड़ा सा लहसुन रफली चॉप किया हुआ और इसके साथ प्याज रफली चॉप किया हुआ। प्याज और लहसुन को हल्का सा हम फ्राई कर लेंगे। अभी इसमें जाएगा रफली चॉप किया हुआ बड़ी साइज़ का टमाटर। तो सूखी लाल मिर्च को मैंने 10 मिनट के लिए गर्म पानी में भिगो के रखा है और अभी इसे हम इसमें डाल देंगे और इसके बीज मैंने निकाल दिए हैं ताकि जो चटनी वो ज़्यादा तीखी ना हो जाए। और चलिए इसे हम पकाएँगे जब तक कि जो टमाटर है ये सॉफ्ट हो जाए। तो अभी इसे हमें पीसना है तो थोड़ी देर के लिए पहले इसे हम ठंडा होने देंगे। चलिए अभी इसे हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं ब्लेंडिंग जार में। इसमें डालेंगे फ्रेश कोकोनट हाफ़ कप जितना, तो आप डेसिकेटेड कोकोनट भी यूज़ कर सकते हैं। हाफ़ कप पानी डालेंगे, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। और चलिए अभी इसे हम पीस लेंगे। तो यहाँ पे हमारी चटनी तैयार है, इसके ऊपर टेम्परिंग करेंगे। तो दो बड़ा चम्मच जितना तेल लेंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें हम राई डालेंगे और राई जैसे ही चटक जाएगी इसमें हम डालेंगे कड़ी पत्ते। तो चलिए इसमें से एक टेबलस्पून जितना टेम्परिंग हम अपनी चटनी के ऊपर डाल देंगे। तो चटनी बनके तैयार है, इसे हम साइड में रखते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास है ये Idli Batter, 500 ग्राम जितना है, लेकिन आज इसमें से हम इडली नहीं बनाएँगे, कुछ और बनाने वाले हैं। इसमें हम डाल देंगे वन फोर्थ कप जितनी सूजी। तो ये जो ब्रेकफास्ट मैं बना रही हूँ इसको आप डोसा बैटर के साथ भी बना सकते हैं। और सूजी हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि हमारा ये जो बैटर है थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। तो आप देख सकते हैं थिक बैटर चाहिए हमें। तो अभी इसमें हमने सूजी डाली है तो इसे हमें थोड़ी देर के लिए रेस्ट पे रखना होगा ताकि जो सूजी है वो मॉइस्चर अब्जॉर्ब कर ले और सॉफ्ट हो जाए। तो 10 से 15 मिनट के लिए रखेंगे इसे रेस्ट पे। और अभी इसमें हम डाल देंगे एकदम बारीक चॉप किया हुआ प्याज, क्रश किया हुआ अदरक और मिर्ची, हरा धनिया डालेंगे, कंबाइन कर लेते हैं। और अभी इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और बाकी का जो टेम्परिंग था वो इस बैटर में हम यूज़ करेंगे। इससे हमारा ब्रेकफास्ट एकदम सॉफ्ट बनेगा। और अभी इसमें डाल देंगे कुकिंग सोडा एक पिंच जितना। और इसे एक्टिवेट करने के लिए इसमें हम डाल रहे हैं थोड़ा सा नींबू का रस। इसे हम एक ही डायरेक्शन में मिक्स करेंगे ताकि हमारा ये जो बैटर है ये एकदम फ्रॉथी हो जाए।
तेल को गर्म करने के लिए रखेंगे और एक चम्मच की मदद से गरम तेल में इसे हम फ्राई करने के लिए डाल देंगे। तो जैसे बोंडा रहता है, वैसा ही कुछ हम यहाँ पे बना रहे हैं। लेकिन इडली बैटर से हम बनाने वाले हैं। बहुत क्विक एंड इजी रेसिपी है, इंस्टेंट रेसिपी है और टेस्ट एकदम बढ़िया है। मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगे जब तक कि अंदर से अच्छे से कुक हो जाए। इसे हमें गोल्डन ब्राउन करना है। तो फ्रेंड्स, तब तक अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ रही है, जल्दी से नीचे लाइक का बटन है उसे प्रेस कर लीजिए। वीडियो को एंड में शेयर करना भी ना भूलिएगा। रेसिपी अच्छी लगी है तो कमेंट में यमी ज़रूर टाइप करिएगा ताकि मैं आपको thank you बोल सकूँ। और ऐसी टेस्टी रेसिपी के लिए मेरे पेज को भी जल्दी से फॉलो कर लीजिए। तो चलिए हमारा ब्रेकफास्ट बन के तैयार है। आप इसे इवनिंग स्नैक के लिए भी बना सकते हैं। अंदर से सॉफ्ट है, बाहर से एकदम क्रिस्पी है। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना। रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, फॉलो करना ना भूलिएगा। जल्द मिलेंगे ऐसी डिलिशियस रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।